हलो दोस्तो मोमेंट सिस किचिन में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रैड पकोडा की रेसिपी रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे कर दीजिए सा को हमने कद्दू कस कर लिया है इनी से हम ब्रैड पकोडा बनाएंगे सबसे पहले हम कड़ाई गरम करेंगे और उसमें लगबग एक टेबिल स्पून ऑईल डाल देंगे यह सर्सों का तेल है आप कोई सा भी ऑईल ले सकते हैं अब हमारा गरम हो गया है अब हम आधी छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे अजवाइन से टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसलिए हम अजवाइन डाल रहे हैं पन फोर्ट टी स्पून जीरा जीरा और अजवाइन जब हलका सा चटक जाएगा यह देखिए यह चटक गया है अब हम इसमें आलू डाल देंगे जन्हें हमने कद्दू कस किया था और इनको हम हलका सा भून लेंगे यह हलका सा भून गया है देखिए अब इसमें मसाले डालेंगे धनिया पाउडर आदा चोटा चम्मच आदा चोटा चम्मच लाल मिर्ज पाउडर दो चुटकी हल्दी भूना हुआ जीरा इनको मेक्स कर देंगे भूना हुआ जीरा भी हमने आदा चोटी चम्मच डाला है इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से इनको अच्छे से भून लेंगे ये हमारा अलू का मसाला अच्छे से भून गया है अब हम इसमें एक इंच अत्रक का टुकड़क कटा हुआ या आप कस पी सकते हैं कसा हुआ डाल देंगे साथ ही हरी मिर्च करी पत्ता एक टेबल स्पून और पालक के पत्ते कटे हुए डाल देंगे और इसको चला लेंगे अच्छे से पालक के पत्ते से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसलिए हमने डाला है आप इसकी जगे हरा दनिया भी डाल सकते हैं अब हम इसको प्लेट पर ठंडा कर लेंगे अब हमने नमक नहीं डाला है नमक और दूसरे मसाले हम इसके ठंडा होने पर डालेंगे यह ठंडा हो गया है अब हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे एक चमच नमक डाली है हम चूर पाउडर आधा छोटी चमच भुना हुआ जीरा लगभग आधा छोटी चमच इन सबी को हम हातों की साहता से मिक्स कर देंगे यह हमने चार ब्रैड के पीस लिये हैं इनको हम इस तरीके से कट लगा लेंगे इनसे हम ब्रैड पकोड़ा बनाएंगे यह देखिए इस तरीके से यह हमने बटर हर्य धनिय की चट्नी और सॉस लिया है पहले हम एक स्लाइस पर बटर लगाएंगे यह हमने दूसरे स्लाइस पर भी बटर लगा लिया है सभी स्लाइस के ऊपर बटर लगा लेंगे अब हम एक स्लाइस के ऊपर हरे धनिय की चट्नी लगा देंगे और जो आलू का मसाला हमने बनाया था उसको दबा दबा के इस तरीके से एक प्रेट के स्लाइस के ऊपर लग देंगे अब हम दूसरा स्लाइस ले लेंगे उसके ऊपर हम इस तरीके से टमाटो सॉस लगा देंगे और इस तरीके से इसको पैक कर देंगे हलका सा प्रेस कर देंगे इससे ताकि ब्रैट के स्लाइसे आपस में अच्छे से चिपक जाएंगे मसाले के साथ इसी तरीके से हम सभी को तैयार कर लेंगे यह हमने अब हम बेशन का घोल बनाएंगे यह हमने एक कप बेशन लिया है कि बेशन में हम अधा टी संपून नमक डाल देंगे आप अपने स्वास्ते डाल सकते हैं और इसमें हम दो चुटकी के बराबर बेकिंग सोडा डाल देंगे बेकिंग सोडा से ये काफी अच्छे बनते हैं साथ में हम दो चुटकी हल्दी और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे फ्रेंट्स लाल मिर्च कलर वाली नाले अब हम एक घोल तयार करेंगे इसका थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम चलाएंगे बेसंट में लम्स नहीं पढ़ने चाहिए थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इस तरीके जे चला लेंगे हमें इतना ही पतला घोल चाहिए इससे ज्यादा नहीं चाहिए और देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है हमें इसी तरीके का घोल तैयार करना है अब हम एक कड़ाई गरम करने रख देंगे अब जो हमने ब्रैड के स्लाइसे पर मसाला लगाया था उसको हम बेसंट में डिप करकर इस तरीके से तेल में फ्राई कर लेंगे यह हमने एक डाल दिया है उसी तरीके से हम यह दूसरा भी डाल देंगे फ्रेंट्स हमें यह मीडियम आज पर ही सेखने है ना ज्यादा तेज करेंगे ना ज्यादा स्लो करेंगे एक बार यह नीचे सिख जाएंगे तब हम इनको पल्टेंगे यह दोनों साइट से पक चुके हैं अच्छे से फ्राई भी हो गए हैं अब इनको हम प्लेट पर निकाल लेंगे यह देखिए हमें इनको इतना ही सेखना है इससे जादा नहीं सेखेंगे ये देखिए सबी को हमने सेख लिया है यह हमारे ब्रैट पकोडा बनकर एकदम तयार हो गए इनको हम सॉस के साथ चटनी के साथ ब्रेक फास्ट में या शाम को स्नेक्स के समय खा सकते हैं यह हमारे बहुत बढ़िया ब्रैट पकोडा बनकर तयार हो गए अगर आपको आज की ब्रैट पकोडा की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए थैंक यू फो वाचिंग